Welcome back students to the second part of the story Iswaran the Storyteller. हमने पढ़ा, हमने जाना, यह स्टोरी गणेश को बोली गई, गणेश को बोली गई महेंद्र के द्वारा, और महेंद्र तो मेन यहाँ कैरेक्टर है, महेंद्र के साथ सारी इंसिडेंट होती है। और हमारा यहाँ एक मेन सेंट्रल कैरेक्टर है, वह है ईश्वरन, जो खुद एक स्टोरी टेलर है और जो महेंद्र को स्टोरी सुनाता है, वह इसका कुक है, वह इसका असिस्टेंट है। उसके पास एक यूनिक, एक उसके पास यह आर्ट है कि वह कहानियां सुनाता है, गजब की, थोड़ी थ्रिलिंग वाली, सस्पेंस वाली, रोमांच वाली। He has one more capacity to cook the food out of nothing. कुछ भी नहीं अवेलेबल हो तब भी वह कुक, वह भोजन बना देता है। यह इसका असिस्टेंट है। अभी आगे देखिए, आगे देखते हैं। One morning, one morning when Mahendra was having breakfast, एक सुबह जब महेंद्र ब्रेकफास्ट ले रहा था। Was having past continuous tense, was के बाद ING form of verb. Iswaran asked, Iswaran ने पूछा, can I make something special for dinner tonight sir? क्या मैं आज कुछ रात्रि के लिए डिनर में कुछ स्पेशल बना सकता हूं? Can I make, modal can का प्रयोग, permission. After all today is an auspicious day, आखिरकार आज एक ऑस्पिशियस डे है। ऑस्पिशियस मीन्स पवित्र, जो पौराणिक रूप से हमारे लिए काफी धर्म का हो, पवित्र हो। According to tradition, we prepare various delicacies to feed the spirits of our ancestors today, sir. परंपरा के हिसाब से, ट्रेडिशन के हिसाब से हम कई प्रकार की डेलिकेसीज बनाते हैं। Delicacies means delicious foods, dishes of delicious food. स्वादिष्ट जो व्यंजन होते हैं उनको डेलिकेसीज कहते हैं। प्लूरल है डेलिकेसी का। टू फीड, खिलाने के लिए, the spirits of our ancestors, हमारे जो पूर्वज हैं उनकी आत्माओं को, पूर्वजों को, जैसे हमारे यहाँ श्राद्ध कर्म होता है और श्राद्ध कर्म हम करते हैं उस प्रकार से। That night Mahendra enjoyed the most delicious dinner and complimented Iswaran on his culinary skills. उस रात्रि महेंद्र ने सबसे ज्यादा स्वादिष्ट डिनर खाया और उसी के साथ उसने कॉम्प्लीमेंट किया, बधाई दी ईश्वरन को, शाबाशी दी उसकी पाक कला के लिए। कलिनरी स्किल्स मीन्स पाक कला, जो भोजन बनाने की कला होती है, the art of making food. He seemed very pleased, वह बहुत प्रसन्न लग रहा था। बट अनएक्सपेक्टेडली, परंतु बिना किसी आशा के, अप्रत्याशित रूप से, जो हमने एक्सपेक्ट न किया हो, unexpectedly launched into a most garish account involving the supernatural. परंतु बिना किसी आशा के वह लॉन्च कर गया, तुरंत ही उसने सामने प्रकट कर दी और वह उसमें कूद गया। किसमें? Most garish account, G A R I S H, garish. Garish हमारे पास वर्ड है जिसका मतलब होता है टू मच शोई, जो बहुत ज़्यादा भड़कीला हो, बहुत ज़्यादा दिखावटी वाला हो, उसमें वह कूद गया। इन्वॉल्विंग द सुपरनेचुरल, जिसमें कि सुपरनेचुरल पावर, जो कुछ अलौकिक पावर की बात थी, ऐसी कहानी में वह कूद गया। You know sir, this entire factory area we are occupying was once a burial ground. आपको पता है सर, यह पूरा फैक्ट्री एरिया जहां हम रह रहे हैं, जहां महेंद्र सुपरवाइजर का काम कर रहा है, यह पूरा का पूरा एक बार ब्यूरियल ग्राउंड था, दफनाने की जगह थी, कब्रिस्तान था। He started, उसने शुरू किया। देखो सस्पेंस के साथ शुरू करता है वो। Mahendra was jerked out of the pleasant reverie. Mahendra jerk out, हमारे यहाँ फ्रेजल वर्ब है हमारे पास, जिसका मतलब होता है झटका दिया। Mahendra was jerked out, Mahendra को झटका दिया गया। वाज के बाद है ये past participle form phrasal verb jerk out की, तो ये पास्ट इंडेफिनेट का पैसिव वॉइस सेंटेंस है। महेंद्र को झटका दिया गया of the pleasant reverie, R E V E R I E, reverie, reverie means dream, एक सुहाने सपने का झटका दिया गया उसको, महेंद्र को। He had drifted into after the satisfying meal, उसने एक संतुष्टिपूर्वक का जो भोजन किया था, उस संतुष्टिपूर्वक के भोजन के बाद वह ड्रिफ्ट मीन्स गो के रूप में है, मूवमेंट के साथ जाना, वह चला गया, अंदर हो गया, जैसे पानी में कोई चला जाता है वैसे वह चला गया एक संतुष्टिप्रद भोजन के बाद उस कहानी के बहाव में, उस कहानी की कल्पना में। Drifted into. I knew on the first day itself when I saw a human skull laying on the path. मैं जानता था, मैंने जाना, पास्ट इंडेफिनिट टेंस, पहले ही दिन, पहले ही दिन जान लिया, फर्स्ट डे इटसेल्फ, जब मैंने देखा एक मानव का स्कल, मानव की खोपड़ी, लेइंग ऑन the path, रास्ते में पड़ी हुई, रास्ते में लेटी हुई मैंने मानव की खोपड़ी देखी, तभी मैं समझ गया था ये तो कब्रिस्तान था। Even now I come across a number of skulls and bones, Iswaran continued. और ईश्वरन आगे बोलता है कि अब तक मैं कई सारे खोपड़ियों के और हड्डियों के संपर्क में आ चुका हूं, कम अक्रॉस मेरे सामने से गुजर चुकी है। ये एक सस्पेंस का एनवायरनमेंट ईश्वरन ने क्रिएट किया और देखिए भाई साहब, महेंद्र को उसने डुबो दिया वापस एक थ्रिलर की स्टोरी में।
यहाँ पर यह पिक्चर है जो वो स्टोरी नरेट कर रहा है उसके इमेजिनेशन पे। R K Laxman की एक कार्टूनिस्ट पिक्चर यहाँ पे देखिए कि किस तरह से खोपड़ी पड़ी हुई है और इसके संपर्क में यह आया है। He went on to narrate how he sometimes saw ghosts at night. Went on, phrasal verb go on की पास्ट फॉर्म, वह जारी रहा यह वर्णन करने के लिए, नरेट करने के लिए कि किस प्रकार कभी-कभी देखा उसने, ही सा गोस्ट एट नाइट, रात्रि में भूत देखे, कि कभी-कभी किस प्रकार उसने भूत देखे, इस पर आगे वो वर्णन करता है। I am not easily frightened by these things sir, मैं आसानी से इन चीजों से डरता नहीं हूँ sir. I am not easily frightened sir, I am a brave fellow, मैं एक बहादुर व्यक्ति हूँ। But one horrible ghost of a woman, परंतु एक हॉरिबल मीन्स भयानक, खतरनाक, गोस्ट ऑफ अ वुमन, एक औरत का भूत, which appears off and on at midnight, जो कि प्रकट होता है, ऑफ एंड ऑन, प्रकट होता है और गायब हो जाता है, प्रकट होता है और गायब हो जाता है मध्य रात्रि में, ड्यूरिंग the full moon, जब पूरे चंद्रमा की रात होती है, पूर्णिमा की रात होती है, तो वह जब प्रकट होता है, it is an ugly creature, यह एक भद्दा प्राणी है, विद मेटेड हेयर, जिसके बाल मेटेड हैं, उलझे हुए हैं मेट की तरह, जाली की तरह, and a shrivelled face, S H R I V E L L E D, shrivelled means dried, dried up, सूखा हुआ, और एक सूखा हुआ चेहरा है जिसका, like a skeleton holding a foetus in his, in its arms, जैसे कि एक कंकाल हो और उस कंकाल ने पकड़ा हुआ हो, present participle, holding a foetus in his arms, F O E T U S, foetus, जो नवजात शिशु होता है, गर्भ का शिशु होता है, जो कि बचता भी नहीं है, उसको फर्टस कहा जाता है। जो एक सूखा हुआ कंकाल हो और उस कंकाल ने पकड़ा हुआ हो फर्टस को अपनी आर्म में, इस तरीके से भद्दी सी वह महिला दिखती है, पूरे चंद्रमा की पूर्णिमा की रात को प्रकट होती है और गायब होती है। बड़ा भयानक भूत है भाई साहब, मैंने देखा है। यह कहानी Iswaran कह रहा है। महेंद्र की हालत खराब। Mahendra shivered at the description, Mahendra कपकपा गया, शिवर्ड, इस वर्णन डिस्क्रिप्शन पर महेंद्र कपकपा गया। एंड इंटरप्टेड रादर शार्पली, और तुरंत ही उसने उसको रोका, व्यवधान, व्यवधान किया, इंटरप्ट किया। You are crazy Iswaran, तुम पागल हो Iswaran. There are no such things as ghosts और स्पिरिट्स, ऐसी कोई आत्मा और भूत वाली कोई चीज है नहीं संसार में। It is all a figment of your imagination, यह केवल तुम्हारी कल्पना का एक फिगमेंट है, एक पार्ट है, एक पीस है, एक टुकड़ा है।
Get your digestive system examined. Causative verb get का प्रयोग किया है, ध्यान दे लेना। जैसे हम बोलते हैं किसी को गेट रेडी यानी कि तैयार हो जाओ, गेट आउट यानी कि बाहर हो जाओ, उसी तरीके से get your digestive system examined, अपने पाचन तंत्र की जांच करवा लो, इसका परीक्षण करवा लो। And maybe your head as well, और अपने सिर का भी करवा लो। You are talking nonsense, तुम मूर्खता की बातें कर रहे हो। Present continuous tense inverted comma में as it is. He left the room and retired for the night. उस रात्रि को उसने रूम छोड़ दिया। एंड रिटायर्ड मीन्स रिटायर, आराम करना, आराम कर लिया उस रात्रि को। एक्सपेक्टिंग, उम्मीद करते हुए, Iswaran to sulk for a couple of days, यह उम्मीद करते हुए कि ईश्वरन कुछ एक आध दिनों के लिए क्या होगा, सल्क मीन्स खींचना, इरिटेट होना, कि एक आध दिनों के लिए for a couple of days Iswaran से खींचेंगे, उससे इरिटेट होएंगे। बट the next morning, कौन कि, क्योंकि उसने कहानी सुनते सुनते बीच में छोड़ दी है, तो उसने ईश्वरन से एक्सपेक्ट किया है कि ईश्वरन एक आध दिनों के लिए खींचेगा, उससे रूठेगा, इरिटेट होएगा। परंतु the next morning he was surprised to find the cook as cheerful and talkative as ever. अगली सुबह उस कुक जो कि ईश्वरन के लिए आया है, उसको देख करके वो सरप्राइज्ड था। वो कुक उतना ही आनंददायक और उतना ही बातूनी, टॉकेटिव था, cheerful and talkative as ever, जैसा वह हमेशा रहता था। फ्रॉम that day, उस दिन से, ऑन महेंद्र, महेंद्र के ऊपर, for all his brave talk, उसकी सारी बहादुरी की बातों के लिए, went to bed with a certain unease. Mahendra उस दिन से क्या हुआ है, उसकी सारी बहादुरी की बातें, वेंट टू बेड, वह बिस्तर में गया, विद अ सर्टेन अनईज, थोड़ी बेचैनी के साथ। अब वो जो बिस्तर में गया उसकी सारी बहादुरी की बातों के साथ थोड़ी बेचैनी है, यानी कि यहाँ बहादुरी चली जा रही है, बातों में मन में कुछ भय सा व्याप्त हो रहा है। Every night he peered into the darkness, हर रात्रि ही पियर्ड, वह घूर कर देखता था, झांकता था, इनटू the darkness, अंधेरे में। हर रात्रि झांकता था, झांक कर देखा उसने अंधेरे में, डार्कनेस में, आउटसाइड, बाहर की ओर, थ्रू the window, खिड़की से, नेक्स्ट टू his bed, अपने बिस्तर के आगे, next, trying to make sure, यह आश्वस्त करने के लिए, that there was no movement of dark shapes in the vicinity, कि वहां पर कोई भी मूवमेंट, कोई भी हलचल नहीं है किसी भी अंधेरी आकृति की। In the vicinity, V I C I N I T Y, vicinity means the surrounding area, नजदीक का स्थान। But he could only see a sea of darkness, परंतु वह देख सका केवल क्या, अंधेरे का एक सागर।
With the twinkling lights of the factory miles away, चमकती हुई लाइटों के साथ, लाइटें थी उस फैक्ट्री की जो चमक, जो कई मीलों दूर थी, उसकी चमकती हुई लाइटें ही केवल वो उस गहरे अंधेरे के समुद्र में देख सका, सागर में देख सका। He had always liked to admire the milk white landscape on full moon nights. Had always liked, past perfect tense, had के बाद थर्ड फॉर्म, ऑलवेज बीच में एडवर्ब है। उसने हमेशा पसंद किया था, प्रशंसा करना, एडमायर करना। मिल्क व्हाइट लैंडस्केप को, लैंडस्केप दृश्य जो होता है, चौड़ा सा दृश्य जो होता है फुल मून की नाइट्स पे, उसको उसने हमेशा प्रशंसित किया था, पसंद कर, किया था, करता था वो। But after hearing Iswaran story of the female ghost, परंतु ईश्वरन की उस स्टोरी को सुनने के बाद, फीमेल गोस्ट वाली, महिला भूत वाली स्टोरी को सुनने के बाद, he avoided looking out of his window altogether when the moon was full. जब चंद्रमा पूरा होता था, पूर्णिमा होती थी, तब वही काम जो वह किया करता था उस काम को उसने शुरू कर दिया, विंडो से बाहर देखना कर दिया उसने। अवॉइडेड, अवॉइड करना, अवहेलना करना, नहीं देखना। One night Mahendra was woken up from his sleep by a low moan close to his window. Mahendra was woken up, Mahendra को उठा दिया गया, वो खुद से नहीं उठा। एक रात्रि को महेंद्र को उठा दिया गया, पास्ट इंडेफिनिट का passive voice. From his sleep, उसकी नींद से, एक low moan close to his window, उसकी विंडो के पास से ही एक धीमी सी M O A N, moan means विलाप करने की आवाज, दुखी आवाज, रोने की आवाज, कराहट की आवाज, उससे उसको उठा दिया गया। वो आवाज उसके विंडो के पास हुई और वो उठ गया। At first he put it down to a cat, put it down to a cat prowling around for mice. पहले तो उसने ये समझा कि कोई बिल्ली है जो कि चूहों के चारों ओर शिकार करते हुए दौड़ रही है। Prowling, hunting, moving, moving for hunting, शिकार के लिए घूमना फिरना, इसके लिए वह दौड़ रही है, इसको उसने मान लिया। But the sound was too guttural for a cat, परंतु वह साउंड जो था गटरल था, G U double T U R L, गले से उत्पन्न होने वाली आवाज थी, वो जो थ्रोट से उत्पन्न होती है, प्रोड्यूस्ड फ्रॉम the throat, वो ऐसी थी कि वो बिल्ली की नहीं हो सकती। ही रेजिस्टेड, उसने प्रतिरोध किया। The curiosity to look out, उसने बाहर देखने की अपनी क्यूरियोसिटी, अपनी उत्सुकता को, क्यूरियोसिटी यहां पर नाउन है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन, उसको उसने प्रतिरोध किया, मत देख क्या करना अपने को, क्या लेने देने जाना।
लेस्ट वरना he should behold a sight वह पकड़ा जाएगा उस साइट में, उस दृश्य में, वह कैच होएगा which would stop his heart जिससे उसका दिल बैठ जाएगा। मतलब उसने मान लिया, अपने आप को रोकने की कोशिश की या उत्सुकता देखने की जो थी उसको रोकने की पूरी कोशिश की, वरना हो सकता है कि वह उस दृश्य को देख ले, भूतहा दृश्य को देख ले, जहाँ उसका दिल बैठ जाए। But the wailing became louder परंतु W A I L I N G wailing means रोने की आवाज़ the whipping sound वो रोने की आवाज़, वो विपिंग साउंड और ऊँचा हो गया। And less feline F E L I N E feline means बिल्ली की जाति से संबंधित होता है ऑफ़ the cat बिल्ली जाति संबंधी। और वह लेस फेलाइन हो गया, यानी कि बिल्ली जैसा नहीं रहा। जितना वो लाउड हुआ, उतना ही बिल्ली के साउंड जैसा नहीं रहा। He could not resist the temptation any more अब वो अपना जो लालच था, ललचाना था टेम्पटेशन वह रोक नहीं पाया। Lowering himself to the level of the window sill window की जो सील होती है, नीचे का एरिया उस विंडो सील के लेवल तक अपने आप को नीचे करते हुए L O W E R I N G lowering यहाँ प्रेजेंट पार्टिसिपल का काम कर रहा है एडजेक्टिव का, नीचे करते हुए। He looked out at the white sheet of moonlight outside उसने देखा बाहर मूनलाइट की उस व्हाइट शीट को, ये white sheet natural white sheet है मूनलाइट के लैंडस्केप पिक्चरेस्क scenario there not too far away वहाँ ज़्यादा दूर नहीं was a dark cloudy form एक बादलों के जैसा एक फॉर्म था डार्क था क्लचिंग अ बंडल एक बंडल को पकड़े हुए clutching C L U T C H I N G पकड़े हुए टाइट से पकड़े हुए। हमारी गाड़ी में जो लेफ़्ट हैंड पे आप बाइक चलाते हैं, देखते हैं, बाइक पे हम उसको नाम रखते हैं क्लच। ये क्लच एक्टिविटी ही है कस के पकड़ना। क्लचिंग अ बंडल, एक बंडल को क्लचिंग करते हुए, कस के पकड़े हुए, उसने देख लिया एक क्लाउडी फॉर्म को। Mahendra broke into a cold sweat. ठंडा पसीना आ गया उसको। Broke into phrasal verb, break into की पास्ट फॉर्म, अचानक से प्रकट हो गया। And fell back on the pillow और वापस बिस्तर पर जाकर के गिर गया। Panting P A N T I N G panting panting means भारी सांस लेना। Gasping G A S P I N G भारी सांस लेना, भारी सांस लेते हुए जब घबराहट हो जाए, जब कंडीशन घबराहट में हो और हम तेज़ी से सांस लें, उस कंडीशन में वो वापस बिस्तर पर फैल गया। As he gradually recovered recovered from the ghastly experience जैसे ही ग्रेजुअली धीरे धीरे वह रिकवर हुआ वापस अपने उस भूतहा अनुभव से he began to reason with himself उसने अपने आप से कारण जानना शुरू कर दिया। अपने आप से प्रश्न पूछ के कारण जानना शुरू कर दिया एंड फाइनली कंक्लूडेड और आखिरकार उसने निष्कर्ष निकाला that it must have been some sort of auto suggestion कि ये कुछ ऐसे ही खुद से ही निर्मित हुआ हुआ कुछ हुआ होगा। It must have been ध्यान देंगे सेंटेंस पर। ये जो कंक्लूजन उसने निकाला है मस्ट के बाद हैव और उसके बाद बिन सेंटेंस के टेंस पे अगर ध्यान देंगे तो यह सेंटेंस का जो टेंस है, यह है प्रेजेंट परफेक्ट और यहाँ बिन मेन वर्ब की थर्ड फॉर्म के रूप में है। कि यह निश्चित ही रहा है, उसका खुद का ऑटो सजेशन जो उसके सबकॉन्शियस या अनकॉन्शियस माइंड से आया है कि ऐसा। Some trick that his subconscious had played on him कोई ऐसी ट्रिक ऐसी युक्ति, कोई तरकीब जो उसके ही अर्धचेतन दिमाग ने सबकॉन्शियस ने उसके साथ प्ले की है, ऐसा उसने सोचा। By the time he had got up in the morning तब तक वह उठ चुका था सुबह मॉर्निंग में। हैड अ बाथ स्नान किया उसने and come out to have his breakfast और बाहर आया। बाहर आता है अपना सुबह का नाश्ता ब्रेकफास्ट लेने के लिए। The horror of the previous night had faded from his memory पिछली रात्रि का हॉरर डर उसकी मेमोरी से हैड फेडेड जा चुका था। पास्ट परफेक्ट फेडेड फेड की थर्ड फॉर्म पास्ट पार्टिसिपल जो मद्दा हो जाना, मद्दा हो जाना, धीमा पड़ जाना। Iswaran greeted him at the door with his lunch packet Iswaran ने उसका स्वागत किया ग्रेट अच्छे से ग्रीट किया उसको डोर पर लंच पैकेट के साथ एंड his bag और उसके बैग के साथ, तैयार। साहब जी के लिए लंच तैयार लंच का पैकेट तैयार, जो वो साथ में ले जाएँगे और बैग तैयार। Just as Mahendra was stepping out जैसे ही महेंद्र, हमारा सुपरवाइजर वाज स्टेपिंग आउट बाहर कदम बढ़ा रहा था। स्टेप से बना स्टेपिंग आउट बाहर। स्टेप आउट फ्रेजल वर्ब बाहर कदम रख रहा था। Iswaran grinned and said Iswaran grinned दांत निकाल के जो हँसते हैं ना, थोड़ा दिखा के जब हँसते हैं ना, मूर्खतापूर्वक किसी को दांत निकाल के खिंचा के हँसते हैं that is grin G R I N grinned वो दांत निकाल के हंसा और उसने कहा, sir remember the other day when I was telling you about the female ghost याद करो, एक दिन मैं कह रहा था आपको उस फीमेल गोस्ट के बारे में with a foetus in his arms जिसके आर्म्स में फोटस था, नवजात मरा हुआ शिशु। You were so angry with me for imagining things चीज़ें कल्पना करने के लिए आप मेरे ऊपर बहुत ज़्यादा गुस्सा थे। यहाँ इमेजिनिंग नाउन के रूप में है। जीरंड कहते हैं इसको नॉन फाइनाइट्स में। Well you saw her yourself last night पिछली रात्रि आपने खुद देखा उसको। इसको कैसे पता चल गई भाई कि महेंद्र ने पिछली रात्रि देखा उसको? I came running hearing the sound of moaning that was coming from your room मैं दौड़ता हुआ आया उस विलाप के रोने चीखने की आवाज़ को सुन करके, उस दुखी आवाज़ को सुन करके। वो आ रही थी फ्रॉम your room आपके रूम से। A chill went down Mahendra's spine एक ठंडक दौड़ गई, एक ठंडक दौड़ गई महेंद्र की स्पाइन में, मेरुदंड में, बैकबोन में। He did not wait for Iswaran to complete his sentence उसने ईश्वरन के लिए इतना भी इंतज़ार नहीं किया कि ईश्वरन अपना सेंटेंस पूरा करता। ही हरीड अवे उसने जल्दी किया टू his office और अपने ऑफ़िस के लिए निकल लिया। And handed in his papers और हैंडेड कर दिया, हाथों में दे दिया उसके papers resolving to leave the haunted place वो ऑफ़िस गया और अपना पेपर उसने वहाँ पे दे दिया। रिजॉल्विंग मीन्स निश्चय करते हुए, डिटरमाइन करते हुए उसने वो पेपर दे दिया। To leave the haunted place उस भूतहा हॉन्टेड भूतहा डरावने प्लेस को छोड़ने के लिए द वेरी नेक्स्ट डे अगले ही दिन। तो महेंद्र गए भाई साहब और ऑफ़िस में उन्होंने दे दिया अपना पेपर, निश्चय करके अब ये जगह छोड़ देंगे। डर गया, वो रह नहीं पाएगा। ये स्टोरी है इस ईश्वरन की और ये ईश्वरन असिस्टेंट था महेंद्र का, महेंद्र सुपरवाइजर था एक भाड़े पे देने वाली कंपनी में और महेंद्र ने ये स्टोरी सुनाई है जो कि हमने शुरुआत में देखा है गणेश को। Beautifully written by R K Laxman. Wish you all the best. Hope you have learned the all conceptual points of the story. एक वो प्लेस टू प्लेस क्यों जाता था महेंद्र, उसको क्या मतलब था प्लेस टू प्लेस जाने का? कंपनी से उसको सुपरवाइजर के रूप में फैक्ट्रीज में, ब्रिजेज में, डैम्स में लगा दिया जाता था, इसलिए वो प्लेस टू प्लेस जाता था।
और उसका वैल्यूड एसेट महेंद्र का अपने आप में Iswaran था as a cook and as an entertainer. वो कुक भी अच्छा था, क्यूलिनरी स्किल्स की अच्छी थी और वो एक अच्छा एंटरटेनर भी था। वो डिस्क्राइब कैसे करता था, एक तो इंसिडेंट उसने अपरूटेड ट्री की हाईवे पे जो उखड़ा हुआ पेड़ है उसकी बताई है। एक उसने टस्कर यानी कि एलिफेंट वाली स्टोरी बताई है, किस तरीके से स्कूल में क्या माहौल हुआ और कैसे उस एलिफेंट के थर्ड टो के नेल पे वह मारता है और अपनी बहादुरी बताता है। और एक स्टोरी इसने फीमेल गोस्ट की बता दी है। ये तीन स्टोरी है जिस पे क्वेश्चन बनते हैं। क्वेश्चन बनता है Iswaran एंटरटेनमेंट से भी ज़्यादा क्यों था उस महेंद्र के लिए, इसमें उसकी क्वालिटी एट्रीब्यूट्स आएंगे, the quality of framing instant stories. कोई मनोरंजन टीवी ऐसा नहीं कर सकती जितना कि वह Iswaran उसका कर सकता था। एक फुल मून लाइट को क्या हुआ, इस पे आपका क्वेश्चन है। और आपकी ये स्टोरी R K Laxman ने उस जगह छोड़ दी है जहां आगे किसी भी डायरेक्शन में यह स्टोरी जा सकती है। आप किसी भी डायरेक्शन में इसको आगे थोड़ा और ले जा सकते हैं कि क्या हुआ होगा। कोई अदर एंड इसका हो सकता है, या उस दिन वह, अ, उस हॉन्टेड प्लेस को छोड़ने का नहीं सोचता तो क्या होता। हो सकता अगले दिन फिर और उसके साथ एक इंसिडेंट होती और कोई स्टोरी Iswaran सुनाता और टेरर में हॉरिफाइड होकर के भय में और कुछ हो जाता। So there are many so possibilities for the situations of such fascination and fencing things. You can frame the next part also based on your imagination. It depends on your capacity of writing and the imagination. Wish you all the best. Keep learning, keep moving, keep rocking. Sky will not be your limit. Goodbye. मिलते हैं ब्रेक के बाद।